फेस्बुक पर हुआ पुलिच वाले से प्यार यूपी से बिहार पहुँच गई लड़की यूपी बिहार की अनौखी लव स्टूरी देश में इन दिनों सोशल मीडिया का चलन काफी हो रहा है सोशल मीडिया के जरिये लोग अपनी हर छोटी बड़ी चीजों को साज़ा कर रहे है इतना ही नहीं लोग आजकल अपनी शादी के लिए दूला और दुलहन की भी तलाश इस पर कर रहे है इसी कड़ी में अब एक ताजा मामला बिहार के मुजफरपुर से निकल कर सामनी आए है जहां यूपी की एक लड़की को बिहार के लड़के से लव हो गया और उसके बाद जो हुआ वो अपने आप में काफी चर्चा का विशय बन गया है दरसल मुजफरपुर स्टेशन तब चर्चा में आ गया जब पुलिस जवान की शादी स्टेशन में स्थित मंदिर में कराई गई और पुलिस वाले भाराती बने एक युवती को फेस्बुक पर जवान से प्यार हो गया था और शादी के लिए वो बिहार आ गई बीते दो दिनों से सोशल मीडिया पर एक पलिस कर्मी की शादी चर्चा में है लड़की यहाँ तक आगई कि हम उनसे प्यार करते हैं साहब से मिलने के लिए बीसाइब से इस मेंटर के शायबात गय कि अची बात है अगर इने मेंटर है तो इसको आप लोग अपना सथ्थी है हम लोग देखे सही में उलोहों का सचा प्यार था तो अब हम लोग इस पर विचार किये लड़का टेर्निंग करके आया और हम लोग ठाना परिसर में कल है साहब के आदेशा अनुसार हम लोग साधी करवाए आज मंदिर में आज कोट में भी कोट मेरेज करवाए लड़की का नाम है संगीता कुमारी वो उत्तर परदेश बलिया के रहने वाली है बतादे कि लखनौ की एक युवती को फेस्बुक पर एक युवक से प्यार हो गया इसके बाद लड़के की नौकरी बेहार पुलिस में हो गई वरतमान में वो मुझफरपुर रेल जिला में प्रतिनिफ्ती है नौकरी के बाद वो युवती से अलग हो गया लेकिन जब जब जबान की ओर से बादशीत कम हो गई और इसी के चलते वो यूपी से मुझफरपुर पहुँच गई सोशल मीडिया पर ये अनौकी शादी चर्चा का विशय बनी हुई है मुझफरपुर से संतोष तिवारी की रिपोर्ट हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूटीब चैनल को सबस्क्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकान को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूटीब चैनल को सबस्क्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकान को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद